नमस्कार मेरा नम रिजवान उद्दीन है मैं यहां जम्मू एपीअफो में छेतरी भविशनिदिग आयुक्त हूँ अभी मैं रिसेंटली ही क्राउंसर होके दिल्ली अपने हैटपोर्टर से आया हूँ एपीअफो जो है यह मिनिस्ट्री आफ लेबर के अंडर में एक स्टैटिटरी ओर्गनाइजेशन है इससे पहले जम्मू कश्मीर और लदाक का जो प्रोविडेंट फंड और पिंटर के जो जो रिकॉर्ड्स था वो जेके एपीअफो में में मैंटेन किया जाता था लेकिन नवंबर 2019 के बाद से जबसे यह यूटी आपके जम्मू कश्मीर और लदाक यूटी बनने के बाद एपीअफ एक इंप्लोईज प्रोविडेंट फंड और लदाक यूटी में भी लागू हो गया है और इसके आने के बाद यहां पे जो करमचारी गण है जो भी प्राइव पेंशन दी जाती है उसमें हर करमचारी को जो भी करमचारी किसी संस्थान में कारे करत है उसको और उसके परिवार को पेंशन की पातरता हो जाती है यदि वो दस साल तक पीएफ का मेंबर रहा हो और उसका कंट्रिबीशन आया हो इसमें एक और फीचर है कि यदि कोई वारण उसकी मृत्यू हो जाती है तो ऐसे में विद्वा को और बच्चों को दो बच्चों को एक साथ पेंशन का प्रावधान है ये प्रावधान जेके एपिएफ एक में जो इससे पुराना एक था उसमें नहीं था यहां पर करबचारियों को तो एक नया लाब यह प्राप में भी खोला गया है जहां पर कि अभी इन्फोर्स्मेंट आफसर और हमारे कुछ सोशल सेक्यूरिटी असिस्टेंट वहां पर काम कर रहे हैं लेकिन वहां के भी जो दावा प्रपरत्र हैं वो जम्मू करहले द्वरा ही हम निश्पादित कर रहे हैं इसके अलबा लगदाक में लेबर कमिशनर ओफिस में हमारा एक चोटा सा डिस्टिक्ट ओफिस कोला गया है और लगदाक के लोगों को भी हां सेवा दी जा रही है यहां आने के बाद मैंने क्लेम्स में जो खासकर एक जिस छेतर को हमारे कुछ अधिकारियों के दौरा भी प्राथिमिक्ता दी जा झाल